मेरा किसी से कोई competition नहीं है, मैं तो सब के चरणों का दास हूँ, जितने भी अच्छा वाचक है मैं सब के पाउं की धूल हूँ, और सभी सबसे मैं छोटा हूँ, राजा है समय मोदी जी, योगी जी, यदि राजा चाहे तो क्या नहीं हो सकता, मोदी जी के चाहने से 2000 का मैंने सुना है संतों से के भजन में सुर्ताल की जरूरत नहीं है, सुर्ताल से ना गाओ, भाव से गाओ, नमस्कार सौगन टीवी में आपको बहुत-बहुत स्वागत है और मैं हूँ रविंद्र और आज हमारे साथ बेहत खास महमान मौजूद है, अनूरत चारिये जी हमा सबसे पहले हमारे इस कारिक्रम में भाज भूद, भाट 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 थन्यवाद, सबको जैश्री मनना रहे हैं. अचारे जी मैं सबसे पहला सवाल तो यही पूछना चाऊँगा आप से कि आप बहुत पड़्सिद हैं आज पूरी दुनिया में आपके कारिक्रम और प्रोग्राम प्रोग्रामों की मांग है मेरा सवाल आपसे ये है कि ये जो जर्नी है ये जो यात्रा है इसका शुवारम कैसे हुआ और कहां से हुआ बच्पन से ही कथा पिता जी सुनाते थे हम सुनते थे फिर ब्रंदावन पढ़ने आए और यहीं से फिर ये कथा की गंगा में हम सब को डुबकी लगाने का सवभाग मिला और आज कथा करते करते इन व्रधमाओं की सेवा का इश्वर ने दायत तुद्य आज दो सुअस्टी से अधिक व्रधमाइ गौरी गोपाल में हैं अखंड रसो ही चल रही है यह सभी सेवाओं की जिम्मेदारी मिल गई और कथा कि संक्संग सारी सेवाएं आप बिहारी जी स्वीकार कर रहे हैं आप यह जो व्रधाओं के लिए जो आश्रम बना रहे हैं यह बहुत बड़ी ज दायोग से यह सब कारे चल रहा है अचारी जी इसमें मैं एक सवाल और करना चाहूंगा कि एक नियम है संतों के साथ खासतोर पर कि उनके साथ जब वो परसिद्धी हासिल कर लेते हैं तो उनके साथ बड़े-बड़े नाम बड़े-बड़े उद्योग पती जुड़ जाते हैं जाने है एक लेकिन हैं लेकिन अभी तक तो यह सब भक्त ही आप जैसे भक्त हैं और सलस्हायोग करते हैं सबके सहयोग से ही यहां की सारी से रहा है है यहां पर कोई ऐसा बहुत बड़ा नहीं कि जो कोई बगभदा उद्योग-पती हो आप सब के सहीोग से ही यहाँ सब चल रहा है, क्योंकि कोई बहुत बड़ा नाम में अभी कैसे, कोई है और आप नहीं तो कैसे लूँ? अच्छा, एक बात बताईए, मुझे यह जो आप सुबा से लेके शाम तक मैं, आज सुबा से ही विरिंदाबन में हूं मैंने सुबा भी आपकी कथा सुनी। देखा आपको खुर्दय की बात आपने कही। मुझे यादे की खुर्दय को लेकर करके बड़ी सुंदर बिवेशना आपने की और आप गाते भी बड़ा सुंदर है। और ऐसा अद्भुत गायन मैंने बड़सों के बाद सुना हाला कि गायक तो गाते ही हैं आपने कहीं गायकी की सिक्षा लिए सच-सच बताइएगा गायकी की सिक्षा प्रवपर तो कहीं रागों का ग्यान नहीं किया मैंने लेकिन अभ्यास भगवान की क्रपासे अच्छे से कोई ऐसे गुरू नहीं थे बच्पन में एक गुरू जी तो मैं कोछ दिन गया वहाँ उन्होंने एक राग सिखाई मुझे पर वो पूरी मैं नहीं सीख पाया क्योंकि फिर मैं आना पड़ा मुझे किसी गारण बस तो बहुत ज्यादा रागों का मुझे ज्यान नहीं है लेकिन खिवान की सेवा टुटी shortestि क्योंकि मैंने सुना है संतों से कि भजन सुरताल की जरूरत नहीं है सुर्दा सुर्ताल से और भाव स्वाव और से हुशन के बहूत and बंगलते हैं वहीं गाने कप्रयास करता हूँ सुर्टाल तो मेरी अच्छी नहीं एक और सवाल है कथा वाचकों के बीच में बहुत competition है ब्रिंदावन में हर गली में हर नुकड़ पर एक कथा वाचक है यह competition कैसे पूरा करते हैं आप मेरा किसी से कॉई competition है मैं नहीं हूँ जितने बंब इंधाया वाचक है मैं सब के पाउं की धूल और सभी अच्छोटा हूँ सब tilted मैही हूं तो मैं सब के पाउं की ढूल हूँ तो मेरा किसी से competition है कोई किसे रखता हो गब या स्वर जान enforce अपना काम भी आपका घंटो घंटो समय लेते हैं खाते पीते भी नहीं मुझे ही बड़ी तेज प्यास लगने लगी बैठे-बैठे कैसे मैनेज करते हैं इतना सब को जाब है वही तो है कि एक इनसान तो यह मैनेज नहीं कर सकता ये सारा मैनेज्मेंट भगवान कर रहे उन्होंने हमें और आपको निमित बना रख जैसे हनुमाण जीं लंका गए तो हनुमां जी कोई अपने से लंका थोड़ी चले गए हनुमाण जी के बारे में लिखा है कि प्रभु मुद्रिका मेली मुखमाही जलदी लांग गए अचरजनाही यदी राम के बलसेक बंदर समद्र को छलांग लगा के पार कर जाता है तो यह उस बंदर की महिमा नहीं है यह राम की महिमा है ऐसे यदि यहां गौरी कुपाला में कुछ हो इसका मैं नहीं भगवान कर रहे हैं और वो शक्ति दे रहे हैं वरना किसी इंसान की बसका कोई भी कारें नहीं है जो यहां आप देख रहे हैं यह जो शोशल मेडिया पर कई तरीके के मीम्स चलते हैं आपके और चीजों को तोड़ मोड कर भी परोज़ देते हैं अभी पि कि हाँ चलो कुस तो चल रहे हैं नहीं गुस्सा नहीं आता लोगों पर अधूरी बात सुन रहे हैं पूरी बात नहीं सुनते हैं दो मिनट की भाई कोई बात यदि मैं कह रहा हूं तो उससे समझाने में वक्त तो लगेगा अब आपने केवल दस सिकेंड निकाले तो जब से नमें थोड़ी सार तक पहुंचेंगे और जो सार तक नहीं पहुंचा तो आप निसकर सिदक जब पहुंचे नहीं तो फिर बोलना क्या है सनातन का जो रास्ता है अचारिय जी बड़ा कठिन है और मौझूदा दौर में जब यूबा भटका हुआ भी महसूस होता है और यह हर यूग में होता है हमारे पिताजी भी बोलते हैं कि यूबा भटका हुआ है उनके पिताजी भी शायद बोलते हो कि यूबा भटका हुआ है आप इतना बड़ा काम कर रहे हैं यूबाओ को समझाने का परियास कर रहे हैं लेकिन ताजुप तब होता है जब मत्रा और विरंदावन में ही आश्रम से सौ फलांग की दूरी पर शराब की दुकाने होती है अब तो आप में इतनी ताकत भी है रुख क्यों नहीं जाती है सब शराब की दुकाने और गुटका क्यों बंद नहीं हो जाता है देखिए मेरी ताकत से नहीं होगा सबसे बड़ी ताकत होती है राजा की राजा है समय मोदी जी योगी जी यदि राजा चाहे तो क्या नहीं हो सकता मोदी जी के चाहने से 2000 का नोड बंध हो गया मोदी जी की चाहने से दी नोट बंध हो सकता है तो शराब भी बंध हो सकती है गवहत्या भी बंध हो सकती है गुटका भी बंध हो सकता है चाहने तो क्या नहीं हो सकता मैं प्रजा हूं मैं प्रजा हूं आप प्रजा हैं हम और आपके वल आवाज लगा सकते हैं क्योंकि आज तो हम क्या करेंगे कानुन तो उनका साथ देगा तो राजा बंद करेगा प्रजा बोल सकती आवाज उठा सकती है हमारे और आपके हांथ में अधिकार नहीं पावर होता तो मैं घंटे भर के अंदर पूरे देश स्राब बाहर करा देता आप देख रहे हैं सौकंद टीवी सौकंद वतन की